तो आज किस वीडियो में हम लोग इंफोसेस के रिकूर्टमेंट ड्राइव एक नए अपडेट के बारे में बात करने मालें कुछ समय पहले इंफोसेस के तरफ से एक जॉप नोटिफिकेशन रिलीज किया था जो कि सिस्टम इंजिनियर के लिए था तो उसके एकॉर्डिंग यहां पे सॉट लिस्ट हुए हैं उन्हें वह मेल आ रहा है तो इस कि क्या है और जो सथालेक्ट नहीं हो recruitment है तो जितने भी candidate यहां पर system engineer role के लिए apply किये थे तो जितनों का resume या फिर criteria match कर रहा है उन्हें यह mail आ रहा है जितने भी candidate यहां पर sort list हो रहे हैं उन्हें यह mail आ रहा है इसके लावा यहां पर आप लोग देख सकते हो you have been sort listed for the system engineer rule जैसा कि मैंने कहा कुछ समय पहले एप्रॉक्स वन मन्त पहले यह रूल यह जो वेकंसी इंफोसेस की तरफ से रिलीज किया था तो जो पे पैकेज आप लोगों को यहां पर दिख रहा होगा तो compensation offer for the rule is 3.6 lakh per annum additional benefits includes like health insurance of 4 lakh per annum and the life cover of 30 lakh per annum तो जो यहां पर आपका ctc कहलो वह आपका 3.6 lakh per annum के लिए हैं और बांकि आप लोगों को जो भी additional benefit होंगे वह आप लोगों को यहां पर दिख रहा होगा जो test आपका होने वाला मिन्स यह जो placement process system engineer के लिए तो यह basically online test जो इसका placement process होगा वह online test technical interview and finally HR interview होगा तो जो आपका पहला step है complete placement process का that is the first step of our selection process in Infosys is online test and which gonna be conducted on Sunday 22nd of August 2021 तो 22nd of August को यह exam होने वाला है pay package 3.6 lakh है और जो job role है वो system engineer है इसके अलावा जितने भी candidate यहां पर select नहीं उन्हें भी mail जा रहा है कि you have not been shortlisted और उनके according जो भी यहां लिखा होता है वो उनके पास भी जा रहा है तो ऐसा नहीं है कि सिफ shortlisting वालों को email आ रहा है जितने भी candidate यहां पर shortlisted हैं और नहीं हैं दोनों को यहां पर equally mail जा रहे हैं इसके लावा sender को यह आपका exam होने वाला है और उससे 48 गंटे पहले जो भी login credentials होगा वो आप लोगों के register mail ID पर यानि कि जिस पर वो आया वा है उसी पर वो आ जाएगा यहां पर आप सकते हों login details at least 48 hours before the test इसके अलावा यदि आप लोग फिर exam में shortlisted होते हो या फिर exam आप लोग क्वालिफाय करते हो तो फिर यह talent execution at direct infosys.com इसके थूर और mail आएगा और जिससे आप लोगों को interview का scheduling उसके थूरू ही होगा तो यह सभी चीजे mail आया हुआ था तो में को लगा आपके साथ यह discuss करना जरूरी है इसके अलावा यहां पर दो दो attachment भी online test का PDF क्या होगा और कुछ guidelines भी है यहां पर तो faq हम लोग on करते तो यहां पर आप लोगों को इसके बारे में और भी detail मिल जाएगा जो test duration है वह 100 minute का है what is the format of the test यहां पर आप लोगों को दिख रहा होगा total path section होने वाले what is the score for each तो यह सभी चीजे आप लोगों को वहां पर attach होगी तो यहां से आप लोग जादा information ले सकते हो इसके लावा यदि वीडियो आप लोगों को informative लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे अपने दोस्तों के साथ इससे सेर करे और अपना मेल्बुक्राइब